हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI ki PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बेहतर ढंग से चल रही होगी। आप सबको ये बात पता है कि आजकल UPSSSC VDO का जो मुद्दा है वो बहुत ज़्यादा मतलब चर्चा में है और आप में से बहुत सारे लोग इस चीज़ को पूछ रहे हैं कि सर वीडियो के बारे में भी आप कुछ जानकारी दीजिए। तो कुछ पॉइंट्स हैं जिन पे आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। देखो, आपको पता है UPSSSC VDO की जो परीक्षा हुई थी वो 2018 में हुई थी, दिसंबर माह में, और लगभग उन्नीस सौ तिरपन पदों पर यह भर्ती हुई थी। तो इस संदर्भ में कुछ आपके मन में शंकाएं हैं, उन शंकाओं का निवारण मैं करता हूं। देखो, जैसे अभी ये हाई कोर्ट वाला मैटर था, दूसरा री एग्जाम के बारे में आपके माइंड में कुछ है, एग्जाम कब तक हो सकता है, कौन-कौन इसमें शामिल होंगे एग्जाम में, और पैट अनिवार्य है या नहीं, तो इन सब चीज़ों पर चर्चा करते हैं। बट उससे पहले यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो आपको ये बात बिल्कुल पता होगी कि आपका एग्जाम तो दोबारा होना ही है। और वीडियो के एग्जाम में दो चीज़ें सबसे ज़्यादा प्रमुख हैं, आपका जीएस और आपका हिंदी, जो RAM JI ki PATHSHALA की तरफ से आपको निःशुल्क पढ़ाया जाएगा। तो अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इन दोनों सब्जेक्ट की आपको संपूर्ण तैयारी RAM JI ki PATHSHALA पर निःशुल्क एवं बहुत बेहतर ढंग से विद एमसीक्यूज आखिरी तक आपका साथ दिया जाएगा, उस तरह से मिल जाएगी। तो आपको पता है 2018 में परीक्षा हुई, बहुत सारे लोग <clears throat> जब ये परीक्षा में बैठे तो रीजनिंग की वजह से दिमाग चकरा गया लोगों का कि भाई रीजनिंग बड़ी मतलब लेवल की पूछ ली गई है। उसके कुछ ही दिन बाद इस परीक्षा में स्कैम होने की बात सामने आने लगी, धांधली होने की बात सामने आने लगी कि भाई O M R C T ऐसा वैसा फलाना ढिमाका। फिर भी ये भर्ती प्रक्रिया पूरी चलती रही और कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई लगी, जिससे अधिकतर बच्चा इसमें से बाहर हो गया। जो जेन्युइन बच्चा था वो अधिकतर बाहर हो गया। अब उसके बाद ये सब चीज़ें जब चलती रही चलती रही चलती रही तो आयोग को भी ये सब चीज़ें समझ में आई और आयोग ने इस भर्ती को निरस्त कर दिया। जब इस भर्ती को निरस्त कर दिया तो इस भर्ती प्रक्रिया में जो फाइनली सेलेक्ट हुए कैंडिडेट थे उन लोगों ने हाई कोर्ट में मुकदमा डाल दिया और हाई कोर्ट में एक लंबे समय तक मुकदमा चलने के बाद कल उसका निर्णय आ गया है। उसमें आयोग की जीत हुई है। भर्ती के मामले में हाई कोर्ट ने भी ये माना है कि लगभग उन्नीस सौ तिरपन पद थे, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन पद थे, जिनमें से 1300 प्लस ओएमआर शीट के साथ में छेड़खानी हुई है, यानी कि इस भर्ती का लगभग 70% हिस्सा एक तरह से आ, मतलब संदिग्ध है, एक तरह संदेह के घेरे में है। तो कोर्ट ने भी ये बात कही कि जब किसी भर्ती में 70% जो भाग है भर्ती का, पदों का, वो इस संदेह के घेरे में जा रहा है। तो कट ऑफ तो हाई लगनी थी और इस कट ऑफ हाई लगने के कारण जेन्युइन बच्चा बाहर रह गया। ठीक है, ये बात सामने निकल के आई और भर्ती हाई कोर्ट ने इस मामले को सिरे से निरस्त कर दिया। तो अब ये बात उठ रही है कि क्या ये मामला अब पहले सिंगल बेंच में था, क्या ये मामला अब डबल बेंच में जाएगा? तो डबल बेंच में हो सकता है ये जो कैंडिडेट्स हैं ये इसको डबल बेंच में लेके जा सकते हैं। पर ये बात सुनने में आ रही है, ये बात निकल के आ रही है कि जिन जज साहब ने ये फैसला दिया है वो बहुत अच्छा फैसला सुनाते हैं और डबल बेंच में जाने पर भी कोई विशेष अंतर इसमें देखने को नहीं मिलेगा। तो ये बात तो रही हाई कोर्ट की अपडेट की। दूसरी बात है, अब इसका क्या री एग्जाम होगा या इस परीक्षा को पूरी तरह से निरस्त मानते हुए नए सिरे से फॉर्म भरवाए जाएंगे? तो आपको मैं एक बात बता देता हूं, ज्यादातर केसेस में ये देखने को मिला है कि ऐसे मामलों में री एग्जाम ही होता है, आपकी दोबारा या पुनः परीक्षा होगी, नए फॉर्म नहीं भरवाए जाएंगे, इसका पूरा पूरा अनुमान है। ठीक है, नए फॉर्म नहीं भरवाए जाएंगे, आपके पुराने जो फॉर्म्स पड़े हुए हैं उन्हीं पे री एग्जाम होगा। एग्जाम कब तक हो सकता है ये बात है, आपने देखा होगा कि UPSSSC ने एक कैलेंडर जारी किया था। उस कैलेंडर में वीडियो के एग्जाम को जो संभावित तिथि मानी थी वो मार्च में मानी थी और ये कहा था कि ये कोर्ट के निर्णय के आधार पर ही इसमें सब कुछ होगा। तो अभी तक हम कह सकते हैं कि यदि इसका एग्जाम संभव है तो वह मार्च के महीने में, मार्च 2022 में संभव है। अभी इसके एग्जाम की कोई भी चांसेस नहीं है। ठीक है, अब इसमें कौन-कौन छात्र शामिल होंगे? अब देखो, नया बच्चा तो इसमें कोई भी ऐड होना नहीं है, नया बच्चा तो इसमें कोई भी ऐड होना नहीं है। तो इसमें छात्र शामिल होने का क्या मतलब है? छात्रों के शामिल होने का मतलब इसमें यह है कि दो, इस परीक्षा में दो तरह का बच्चा हुआ, जिसने फॉर्म भरा, एक तो वो बच्चा हुआ सारा, जिसने अप्लाई किया वो सारा बच्चा हुआ। दूसरी बात है वो बच्चा हुआ जो केवल उपस्थित रहा, यानी कि एग्जाम में दोनों कंडीशन रख सकता है वो, ठीक है, या तो सबका एग्जाम लेगा जिन्होंने अप्लाई किया है, री एग्जाम में सब बैठेंगे जिन्होंने अप्लाई किया था, या केवल वही बच्चे बैठेंगे जिन्होंने परीक्षा में अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई थी। संभवतः ऐसे केसेस में जब री एग्जाम होता है तो जिन लोगों ने अप्लाई किया था वो लोग क्या करेंगे, उन सबको बिठाएंगे। अब पैट के बारे में कहें कि क्या इस भर्ती में बैठने के लिए पैट अनिवार्य है कि नहीं है, तो आपको पता है कि ये भर्ती 2018 की है, ठीक है, और पैट अभी आपका 2021 में हुआ है, तो इस भर्ती से पैट का कोई भी संबंध नहीं है, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब देखो, आगे कोई भी अपडेट इन भर्ती की आती रहेगी तो मैं आपको बताता रहूंगा, सब चीजें मैं आपको समझाता रहूंगा, बस आपको चैनल के साथ जुड़ जाना है और ज्यादा से ज्यादा चैनल को शेयर करना है। बाकी आपकी जल्दी ही कल से ही आपकी हिंदी की वीडियो आपके पास आने शुरू हो जाएगी, बहुत बेहतर तरीके से और बहुत सुंदर अंदाज में आपको हिंदी देखने को मिलेगी। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।